मुस्तिव चो आपका Math Class में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एक Class 4 की Mathematical Book के टिक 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 चेप्टर के basic concepts को revise करेंगे। तो में जो clocks related understandings हैं उनको हम तो हैंगे। Class 4 Mathematical Book से lesson टिक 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 फोकॉस इसकी understand तो इसमें हम लोग को सुल जेंगे। तो इस clock को हम लोग दिखें घरों में सकते होती है वार clock तो इसमें दू हैं आवर एंडिन में हैं तो इक clock को analog clock करते हैं कि आपनों घर में एक clock है उसमें वो से त्रहते हैं उसमें एक hand और होता है जिसको हम seconds hand क्याते हैं यह hand बहुत थी कतला और बहुत fast करता है इसको हम लोग क्यते हैं seconds hand आपने अपना टाइम जो है hour, minute और seconds में हम होगा अच्छा है seconds hand को time को ignore कर देते हैं और जो खडी में 1 से लेके 12 तर 12 डिवीजन होते हैं क्योंकि 12 hours को रिप्रेजेंट करते हैं तो इस तरह से आप देखते हो अपने एक दिन में 24 hours होते हैं तो इसलिए हमारे घडी में यह जो time है हर time पूरे दिन में दो बार होता है इसे 7 o'clock आपको morning में भी होता है और 7 o'clock इंडल में भी होता है इस तरह से 1 o'clock night में भी होता है और 1 o'clock रुपहर में भी होता है तो same time दो बार आता है क्योंकि हमारे clock है इसमें 12 numbers से के वने 12 divisions हैं और हमारे एक दिन में 24 hours होते हैं अब देखे घडी में time में कैसे देखना होता है हमारा hour hand इस number पर होता है वो hour का time होता है पर एक complete hour time होने के लिए peanut hand को 12 पर होता है यak system है hour hand 3 पर है our on sit and 12 पर एक तरहसी 3 4 o'clock होने के लिए हमारा जो minute hand है है यह 4 पर आ जाएगा Sorry our hand 4 पर आ जाएगा और minute hand 12 पर पाहुत रहेगा तो 4 अग लोब हो जाएगा, जब hour hand 5 पर आ जाएगा, minute hand 12 पर जाएगा तो तो 5 अग लोब हो जाएगा तो यह से minute hand जब move करता है, तो when minute hand moves, one division it covers five, so the time is 10-10, अब इस dimension देख रहे हैं, hour hand 10 पर है, और minute hand 2 पर है, तो जो हमारा minute hand, एक division नहीं, 12 से 5 तक आया, तो इसने 5 minute time cover किया, तो इससे 1 से 2 पर आने में, फिर 5 minute cover किया, तो इस तरह से minute hand को 12 से 2 तक आने में, 10 minute लग गया, तो इसके तरह यहां पर 10 hour 10 minutes, 10, 10 o'clock time हो गया, इस तरह से minute hand 3 पर आएगा, तो फिर 5 minute उसको लग जाएगी, तो इस तरह से, यहां पर आने पर 15 minute हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि, हमारा minute hand जिस number पर हो, उसमें हां, 5 से multiply कर तो इहां पर 2 five से 10 तो 10 minutes हो गया, तो 3 पर आने पर 35 मिनट हो जाएगा, 45 miracles 25 minutes हो जायगा, 45 Means 55 मिनट हो जा एगा, 45 पर आने पर 5 5 से 35 हो जायगा, him 6 पर आने तो 11-5 से 55 तो यहां पर 11 का 5 से multiply करें तो यहां पर हो जाएगा है 55 मिनट्स और जब 12 पर आएगा तो 20 मिनट्स पूरे हो जाएगा नि बन आपर complete हो जाएगा तो hour end भी हमारा next number पर पहुँच जाएगा अगर नठन करते करते 12 पर आजाएगा तो हमारा hour end यह 11 पर पहुच जाएगा तो फिर यह 11 पर टाइम हो जाएगा अब जो घड़ी में टाइम है इसको हम दो डिफ्रेंट पार्ट्स प्रू करते हैं घड़ी में 2 और पास जैसे अगर 10 हुआ तो इस 10 पास 10 अब 5 आपास 5 पास 10 और नेक्स इधर पार 2 में जैसे अगर 650 हुआ तो 650 का बता हुआ 10 मिनट लेस दन 7 तो हम क्या सकते हैं 10 to 7 यह दिस 10 मिनट 7 तो 650 के ताइम है या 445 है तो 445 होने पर क्या होगा 15 मिनट लेस दन 5 होगा तो हम क्या सकते हैं इस 15 मिनट तो 5 या quarter to 5 इधर 15 मिनट होता है इसको quarter past कहते हैं इधर के जो 15 मिनट टाइम होने को रह जाते है इस quarter 2 कहते हैं और जो 30 मिनट होते हैं इसको half past कहते हैं 10 15 तो इसको हम कहेंगे इस quarter past 10 और quarter past 10 या 9 10 है 9 10 कहेंगे 9 past 10 अब मन लिजिए 445 है 15 मिनट टू 5 है तो या तुम कहेंगे 15 मिनट टू 5 या quarter to 5 तो अगर 10 30 हो गया या 8 30 हो गया तो half past 8 और अब लिजिए अब हम जानते हैं मारे एक दिन में 24 hours होते हैं और हमारी घडी में time 12 hours तक का होता है तो हम जिनके 24 hours को दो भागों बाटते हैं ए-म और पी-म में तो अनलोग clock पर मारा time है वो ए-म और पी-म में डिवाइड होता है तो 12 midnight से 12 noon होने के पहले तक हमारा time पी-म में इसके बाद 12 noon के बाद से हमारा time पी-म में सुरू होता है और 24 hour clock में यही time जो 12 pm के बाद का time है वो 13 hours और 14 hours इस तरह से count होता है यानि जो 1 pm होगा 24 hour में 13 hours होगा 2 pm 14 hours होगा 3 pm 15 hours होगा 24 hour clock में इस तरह से 24 hour clock का time चलता है आप यहां पे 24 hour clock देख सकते हैं यह 12 midnight का टाइम होता है 24 hour clock में इसको 00 कहते है 00 hours और 00 hours से जो रात में 12 के टाइम से होता ही a.m में टाइम से होता है तो 12 midnight के बाद से 12 noon के पहले तक a.m टाइम रहता है और 12 noon से p.m में टाइम से होता है तक वो 24 hour clock में हमारा 1 p.m होने पर 13 hours इस तरह से 24 hour clock में हम time को count करते हैं तुम कहेंगे it is 9 to take time को में रहता है 9 to take तो इस time में hour end 5 पर है में 10 पर है तो 5 10 हमें हम दिखेंगे हमारा hour end जो है तो 3 और 4 के पीच में है यानि 4 पर नहीं है तो और 4 ओक लग तो नहीं हुआ है में हमें 10 6 पर है तो हम गाएंगे 3 35 5 35 तो 6 पर है तो 5 पर है 11 15 पर है 11 13 पर है 11 12 past 35, यहां पर quarter to 5, 45 यह quarter to 5, 8 past 5, quarter to 3, 245 यह quarter to 3, यहां पर 12 book load, अबर हैं यहां जोना 12 पर है, and it is 12 book. Now, convert the time as shown to 12 hour clock time and here 24 hour clock time is 2.15 PM, so 24 hour clock 매ح time come again, 14, 15 hours, 14, 15 hours, लिखा जाएगा, यह 10.35 p.m है तो यह 10.35 hours लिखा जाएगा 24 hour clock में 4.45 p.m है तो इसको 16.45 hours लिखा जाएगा यह जो हुमार p.m का time है इसमें हम hours में 12 plus कर दें p.m के time में hours में 12 plus कर दें तो 24 hour clock का time आजाएगा और a.m के time को a.m हटा कर hours लिखा जाएगा अब 9.25 p.m है तो 9.25 p.m है तो इसमें 12 को add करेंगे 21.25 hours 8.35 a.m है तो इसमें अ.m हटा करेंगे वो hours लिखेंगे 8.35 hours 11.5 a.m है तो 11.5 hours 10.10 p.m है 22.10 hours जो हमारा p.m का time है वो hours में same रहता है तो p.m का time जो है वो 12 plus हो जाता है तो यह 24 hour block time में change रात में जो 12 a.m होता है midnight जो 12 होता है जिसको 24 hour में हम 00.00 और सितते हैं तो I hope you have understood the concepts of block you can enjoy some mathematical schemes on the website expressmath.com timegames क्रूर हुन कापरेश अマगे धू मु किस्पतीर और से रbage खें एून